हेलो साथियों, कैसे हो? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं RRB group D Gorakhpur zone के बारे में कि आप लोगों की gorakhpur zone की कट ऑफ कितनी जा सकती है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों का एग्ज़ाम 19 सितंबर से स्टार्ट हुआ था और 7 अक्टूबर तक चला था। आपका फोर्थ फोर्थ फेज में आप लोगों का एग्ज़ाम gorakhpur zone का हुआ था। तो बात कर लेते हैं इस वीडियो में कि आप लोगों की कितनी कट ऑफ जा सकती है और कितने आप लोगों के क्वेश्चन सही होने चाहिए, तो इस बार आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। कैटेगरी वाइज बताने वाले हैं, तो वीडियो पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे चैनल पर जो भी लेटेस्ट नौकरियां निकलती सबसे पहले जानकारी दी जाती है और तैयारी भी करवाई जाती है। तो बात करते हैं कि एग्जाम में अटैम्प्ट कितने कैंडिडेटों ने किया, यानी कि 50 से 55% कैंडिडेटों ने है जो एग्जाम में अटेम्प्ट किया, यानी कि कुल पचास से प-, जो है पचास से पचपन परसेंट बच्चे ही एग्ज़ाम देने गए थे। तो यहाँ पर ये हमें कैसे पता चला, जो कैंडिडेट सेंटरों में एग्ज़ाम देने गए थे उनसे हमने पता किया, तो उनसे रिव्यू लिया, तो आधी सीटें लगभग खाली थी। तो 50 से 55% बच्चों ने कुल एग्ज़ाम दिया। अब बात कर लेते हैं जो कैंडिडेटों ने अटेम्प्ट क्वेश्चन कितने किए। एग्ज़ाम देने गए तो एग्ज़ाम का तो लेवल टफ था, इसमें साइंस थी और साइंस थी वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ रहे थे, तो उसमें जो है कैलकुलेटिव जो है मैथ भी थी और यहाँ पर साइंस भी कैलकुलेटिव आई थी। तो बात कर लेते हैं 25% ऐसे कैंडिडेट हैं जिन कैंडिडू-, कैंडिडेटों ने 65 से 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। और बात कर लेते हैं पचहत्तर, 70 से 75 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने वाले कैंडिडेट कितने हैं, 15% कैंडिडेट ऐसे हैं। और बात की जाए सबसे ज़्यादा कैंडिडेटों ने जो है 55 से 60 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट कर पाए हैं एग्जाम में। तो उससे पहले आप लोग देख लें जो ग्रुप डी की 2018 में कट ऑफ गई थी, तो वो आप लोग देख सकते हो। 2018 में जो कट ऑफ गई थी, जनरल की 73 गई थी, ओबीसी की 69 गई थी, एससी की 60 गई थी, एसटी की 54 की गई थी। यहाँ पर सा-, यानी कि करीब 10 लाख के करीब फॉर्म भरे गए थे। और ये टोटल वैकेंसी कितनी थी, 3388 थी। पोस्ट की एक पोस्ट पर कंपटीशन की बात की जाए तो 294 पोस्टों पर एक कैंडिडेट का सिलेक्शन होना था। तो अब बात कर लेते हैं दोबारा जब हमने इसकी कट ऑफ तैयार की तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर कैंडिडेट जो इसमें तो यहाँ पर देख सकते हो टोटल फॉर्म भरे गए थे जो gorakhpur zone में, तो 6,20,885 टोटल फॉर्म भरे गए थे। अगर इसका हमने 20% तब निकाला था जब इससे पहले आप लोगों को एक बार हमने कट ऑफ बताई थी, तो एक जो कट ऑफ इसमें 20% निकालने के बाद आप लोगों के फॉर्म टोटल बचे कितने थे, बचे थे आपके 4,96,708 टोटल फॉर्म बचे थे, जो 20% हमने निकाल लिए थे। तब आप लोगों की कंपटीशन कितनी थी, तब 124 बच्चों पर कंपटीशन थी। तब आप लोगों की कट ऑफ हमने आप लोगों को बताई की थी कि तब आप लोगों की जनरल की 68 जा सकती है, ओबीसी की 64 जा सकती है और यहाँ पर जो है एससी की 57 जा सकती है, एससी की और एस, एसटी की तैंत-, जो है 53 जा सकती है। टोटल वैकेंसी की बात की जाए तो यहाँ पर 4002 पोस्टें रखी गई हैं।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जो है पचास परसेंट कैंडिडेट एबसेंट हैं जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया, तो अब कितनी आप लोगों की कट ऑफ जा सकती है। तो अगर आप लोग जर्नल में आते हो, इस बार जो है ई डब्ल्यू एस की भी वैकेंसी रखी गई थी, जो पिछली दो हज़ार अठारह में वैकेंसी आई थी उसमें ई डब्ल्यू एस की कोई भी पोस्ट नहीं थी, यानी कि तब ये कैटेगरी ही नहीं थी ई डब्ल्यू एस की। अब बात कर लेते हैं जर्नल वालों की। अगर आप लोगों ने साठ से पैंसठ क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं अटैम्प्ट किए हैं तो आप लोगों के होने के चांस हैं, सौ परसेंट आप लोगों के होने के चांस हैं। मान लो अगर एक दो नंबर आप और प्लस कर सकते हो। अगर आप लोगों ने सही सही क्वेश्चन की बात की जाए तो अगर आप लोगों ने इतने क्वेश्चन सही कर दिए हैं और एक दो और प्लस कर सकते हो तो आपके सौ परसेंट होने के चांस हैं। इसमें ऐसा तो है नहीं कि आपने अगर पैंसठ से साठ से पैंसठ क्वेश्चन किए वो सबके सब सही किए हैं तो इसमें माइनस भी होंगे, तो आप लोगों के अगर पैंसठ से प्लस हैं तो आपका होने का सौ परसेंट चांस है आपका। अगर बात कर लेते हैं वहीं ई डब्ल्यू एस के ई डब्ल्यू एस की, क्योंकि इसमें नॉर्मलाइजेशन सिस्टम इस बार हटा दिया गया है, तो अगर बात कर लेते हैं इस बार ई डब्ल्यू एस की, अगर उनसठ से बासठ के बीच आप लोगों ने क्वेश्चन किए तो ई डब्ल्यू एस के होने के चांस हैं। वहीं बात की जाए वहीं बात की जाए ओबीसी की, ओबीसी ने अगर इसमें आप लोगों के ये क्वेश्चन जो हम आपको बता रहे हैं, अगर पैंसठ अट्ठावन से साठ आपने सही सही कर दिए हैं, सही सही, तो आपका होने का सौ परसेंट चांस है। वहीं एससी की बात की जाए इस बार इस बार की बात कर रहे हैं, आप देख सकते हो काफ़ी जो आपके नज़दीकी के स्टूडेंट है जो एग्ज़ाम देने गए थे उनसे आप पता कर सकते हो कि पचास पचपन परसेंट ही बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, बाकी सीटें सब एग्ज़ाम हॉल में खाली पड़ी थी। तो यहीं पर बात कर लेते हैं एससी की। एससी के कैंडिडेट जो थे अगर उन्होंने पचास से पचपन क्वेश्चन सही कर दिए हैं तो भी उनका होने का चांस है। एक आध नंबर मान लो आप प्लस कर सकते हो अपनी तरफ से। उसके बाद वहीं बात कर लेते हैं ST candidate. SC ST candidate ने अगर इस बार अड़तालीस से पचास क्वेश्चन कर दिए तो उनका होने का सौ परसेंट चांस है। तो गाइज ये एक्सपेक्टेड आप लोगों की कट ऑफ थी। आप लोगों ने कितना स्कोर किया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। अगर इन इन क्वेश्चनों से जो हमने आप लोगों को कट ऑफ बताई, अगर इनसे आप लोगों के अटेम्प्ट कम रहे हैं तो आप लोग नहीं हो पाएंगे। इनसे अगर आप लोगों का एक दो प्लस है तो होने के सौ परसेंट चांस हैं। तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी जो भी प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thank you guys.